गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज है DAY 36 और डेली के भांति आज भी हम लोग इंग्लिश या साइंस के नए पांच शब्द सीखेंगे। देखिए, पहला शब्द है एकोलॉजी। क्या है एकोलॉजी? एकोलॉजी क्या है इसको हम लोग समझते हैं। देखो, जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं ना तो डॉक्टर कुछ ना कुछ उपचार हम लोग को देता है, अगर बीमारी है तो, जिसको हम लोग रेमेडी बोलते हैं या ट्रीटमेंट बोलते हैं। ठीक है बच्चों, तो वही रेमेडी के, मेडिकल रेमेडी के स्टडी को हम लोग बोलते हैं एकोलॉजी। क्या? Ecology is the study of medical remedy. ठीक है बच्चों, अब आइए <clears throat> दूसरा वर्ड है हम लोग का एडजॉर्प्शन। क्या है? एडजॉर्प्शन। ठीक है, एडजॉर्प्शन। चलिए, एडजॉर्प्शन क्या है ये आप लोग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है इंग्लिश में। ठीक है, इसको एक बार पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आइए अब मैं आपको समझा देता हूँ कि वास्तव में एडजॉर्प्शन क्या है। ठीक है बच्चों, इसको हम लोग समझ लेते हैं। चलिए देखिए, आपके पास कोई चौक हो जिससे हम लोग ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं। इस चौक को अगर आप पानी का कोई कंटेनर हो इसमें डाल दें, ठीक है, चौक को, और उसके बाद फिर इस चौक को अगर आप कंटेनर से बाहर निकाल दें और चौक को बीचों बीच से तोड़ दें, तो इस केस में आपको क्या देखने को मिलता है कि जो पानी में आप डालें तो पानी इसके पूरे अंदर तक नहीं गया है, सिर्फ ऊपर वाले सरफेस पे ही पानी से भीगा है और अंदर सूखा है। इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एडजॉर्प्शन। मतलब it is the process of absorption of liquid only on the surface of solid is known as adsorption. यानी कहीं भी लिक्विड का एब्जॉर्प्शन हो लेकिन पूरे के पूरे बॉडी में नहीं हो, सिर्फ सरफेस पे हो, तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे? एडजॉर्प्शन। यानी हम लोग बोल सकते हैं कि adsorption is the surface phenomena. क्या है ये? Surface phenomena. ये बल्क में कभी नहीं होगा बच्चों, ये सरफेस में ही होगा, सतह में ही। अगर सतह पर ही सिर्फ एब्जॉर्प्शन हो तो वैसे एब्जॉर्प्शन के लिए एक स्पेशल टर्म यूज किया जाता है एडजॉर्प्शन। ठीक है बच्चों, और जहां पे एब्जॉर्ब हो उसको बोलेंगे एडजॉर्बेट, और जिसका एब्जॉर्प्शन हो उसको बोलेंगे एडजॉर्बेंट। ठीक है बच्चों, आइए नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एल्बुमेन। एल्बुमेन क्या होता है ये समझ लीजिए। देखिए, मान लीजिए हमारे पास अंडा है, ये क्या है बच्चों? अंडा है। अब अंडा के अंदर ये जो पार्ट है, ये पीला वाला पार्ट है, हम सभी जानते हैं कैसा ये पार्ट होता है बच्चों, ये पीला वाला पार्ट है, इसको हम पीला कर देते हैं। ठीक है, ये पीला वाला पार्ट है। अब देखिए, अंडा के अंदर ये जो पीला वाला पार्ट है इसी को हम लोग बोलते हैं योक। क्या बोलते हैं? योक। क्लियर है बच्चों? और उसके बाद अंडा के अंदर जो ये उजला वाला पार्ट है इसी को बोला जाता है क्या? एल्बुमेन। क्या है? एल्बुमेन। एक्चुअली ये प्रोटीन और वाटर का बना होता है, इसीलिए खाने में भी बोला जाता है कि पीला वाला पार्ट को आप लोग मत खाइए क्योंकि वो फैट वैट है।
ठीक है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, आप उजला वाला पार्ट को खाइए, ठीक है बच्चों। तो क्लियर हो गया एल्बुमिन क्या होता है, योक क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड हम लोग का है अमीनो एसिड, ठीक है, अमीनो एसिड। आइए अब समझ लेते हैं अमीनो एसिड क्या होता है। देखो बच्चों, जब भी हम बात करेंगे ना किसी भी चीज़ का खाने का, तो हम लोग सिर्फ पांच ही चीज़ खाते हैं, छठा कुछ नहीं खाते हैं। Carbohydrate, protein, fat, vitamin, minerals, बस यही पांच चीज़ हम लोग कंज्यूम कर सकते हैं और छठा कोई भी चीज़ हम लोग कंज्यूम नहीं करते हैं। क्लियर रखिएगा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, विटामिन और मिनरल्स, ठीक है। अब ये जो प्रोटीन है ये किस चीज़ का बना होता है, तो ये अमीनो एसिड का ही बना होता है protein. That's why amino acids are also known as the building block of the protein. Clear है बच्चों। अब है कि अमीनो एसिड का नाम अमीनो एसिड क्यों पड़ा, तो जब इसका हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो इसमें अमाइनो ग्रुप जुड़ा होता है एन एच टू, इसलिए इसका नाम पड़ गया क्या, अमीनो। अमीनो इसमें लग गया। और एसिड क्यों, क्योंकि इसमें कार्बोक्सिलिक एसिड भी होता है आर सी ओ ओ एच, ये समूह भी इसमें होता है सी ओ एच, इसलिए इसका नाम पड़ गया acid. That's why it is known as amino acid. अगर सिंपल हम लोग लिखें तो ऐसा लिख सकते हैं, एच सी एक अमीनो ग्रुप जोड़ दो, एक तरफ आर जोड़ दो, या फिर सिंपल एच भी लिख दो और सी ओ एच लिख दो, तो ये आपका तैयार हो गया simplest amino acid, that is glycine. Glycine is the simplest amino acid, ठीक है बच्चों। और यहीं एच के जगह अगर आप different different alkyl group R जोड़ोगे तो उसी हिसाब से आपका अमाइनो एसिड डिफरेंट होता जाएगा। क्लियर है बच्चों। नेक्स्ट प्रोसेस है एमनियोसेंटेसिस। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर के पास आप लोग जाइएगा तो सुनने को मिलेगा। आइए आप समझते हैं इसका क्या है। मान लीजिए यहाँ लेडीज है, क्या है ये लेडीज है, क्लियर है ना बच्चों। और ये लेडीज प्रेग्नेंट है, तो निश्चित है प्रेग्नेंट है तो इसके पेट में बच्चा होगा, और बच्चा जहाँ पे होता है उसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, बच्चादानी, ठीक है। और इंग्लिश में उस जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, यूट्रस। क्लियर है बच्चों। और बच्चा जो पेट में है इसी, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, फीटस। क्या बोलते हैं, फीटस। और जब पैदा हो जाएगा तो उसको क्या बोलेंगे, नवजात। पैदा होने के बाद क्या बोलेंगे, नवजात। और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, इन्फेंट। क्लियर है बच्चों। तो बच्चा जब पेट में रहेगा तो निश्चित रूप से या पेट में रहे पेट के बाहर रहे, उसके अंदर क्रोमोसोम कितना होगा, जिसमें 25, 22 ऑटोसोम होगा और बाकी वन पेयर आइदर एक्सेस होगा और वो एक्स वाई होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम। अगर एक्स एक्स होगा तो ये फीटस होगा, ये आपकी फीमेल होगी, ठीक है बच्चों। अगर एक्स वाई होगा तो ये क्या होगा, मेल होगा। अब मान लो बच्चा जब पेट में है तो उसका क्रोमोसोम में कुछ गड़बड़ी रहा, जैसे 22 प्लस एक एक्स गायब हुआ तो एक्स जीरो हो गया, या 22 प्लस एक वाई गायब रहा तो ये क्या हो जाएगा बताओ, जीरो वाई हो जाएगा, एक्स गायब रहा, या फिर 21 प्लस एक्स एक्स रहा। तो इस तरह अगर क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी हो तो इसका कोई उपचार नहीं है, उस केस में हम लोग को फीटस को एबर्ट करना होगा बच्चों। इसी प्रोसेस को, क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी के प्रोसेस को पता लगाने को हम लोग इंग्लिश में टर्म देते हैं एमनियोसेंटेसिस। अब देखो इसको एमनियोसेंटेसिस क्यों बोला गया? क्योंकि इसमें एमनियोटिक फ्लूइड, एमनियोटिक फ्लूइड का यूज होता है ये पता लगाने के लिए। ठीक है बच्चों, बाकी इंग्लिश में यहाँ मैंने लिख दिया है, इसको आप लोग पढ़ के और ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। यही बात है, कोई नया बात नहीं लिखेगा। होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। ठीक है बच्चों, थैंक यू वेरी मच।